Hi, I am Deepak, student of class 9th. I am participating in this competition and I choose my topic, a single user plastic. जैसा कि हम सब प्लास्टिक से होने वाले नुक्सोनों के बारे में बहुत अच्छी तरह से जानते हैं. यह एक non-bio-trigable substance है, जो हमारे वातावरान के लिए बहुत थानी कारक है. प्लास्टिक का सबसे ज़्यादा वेस्टेस पॉली वैक्स के रूप में होता है, जिने लोग उपयोग के बाद बिना हिटकीचाए इदर उधर फैक देते हैं. मैं इस परब्लम के सुलूशन के बिये एक साथ बैंट प्लदर चाहती और लिए मैं इस प्रब्लम के सुलूशन के लिए एक सागैशन धेना चाहता हूं गौवर्मेंट को पॉलिबैक्स बंताने वाले सभी कार खान बेर बैन लगा देना चाहिए और अपने ने तरित में लिमिटिट कॉंटिटी में पॉली बैक्स का निर्माण उनके सीरियल नंबर के साथ कराना चाहिए फिर उन्हें निश्चित दामों पर दुकानों पर पहुचाया जाए और यहनी इमलागों कर दिया जाए कि अगर किसी वेक्ती को पॉली वेक्स इत्माल करना है तो पहले दुकान पर एटलिस्ट दस रुपे जमा करे और अगर वह उप्योग के बाद उस पॉली वेक्स को वापिस करता है तो उसे आटर पर वापिस दे दी जाएंगे और फिर गॉवर्मेंट का एजेंट आकर उन्यूस्ट पॉली वेक्स को दुकान से ले जाएगा और बाद में उन्यूस्ट पॉली वेक्स को रिसाइगल के प्रोसेस से पुन्ह उप्योग में लाए जा सकता है इसके साथ साथ बास्टिक और फूट पैकेसिंग जैसे नमकीन, टोफी, चोकलेट, चिप्स आधी के लिए भी किया जाता है गोवर्मेंट को इन सब पर भी बैन लगाना होगा और इनकी पैकिंग के लिए पेपर और सिर्वल फॉल का इस्तमाल किया जाना चाहिए गोवर्मेंट के साथ हमें भी अपने कुछ कदम सचता की और बनाने होंगे हमें जहां तक हो सकता है का प्ले से बने थे लोगा इस्तमाल करना चाहिए और वेस्ट प्लास्टिक को रिसाइक्लिंग के लिए अलक डिब्या में स्टोर करना चाहिए तभी तो